Awakening with Brahma Kumaris.
Om Shanti. Awakening with Brahma Kumari में आप सबका स्वागत। Self Management की इस पूरी श्रृंखला में बहुत सी चीज़ें हमने देखी, समझी कि कैसे खुद अपने आप को हम मैनेज करना सीख सकते हैं। चाहे उसमें बात रिस्पॉन्सिबिलिटी की थी, रिश्तों को भी देखा, कितने रोल्स हम निभाते हैं, और अब हम पहुँचे हैं रिसोर्सेज पर। ये हमें समझ में आया कि हमारे सामने फिजिकल रिसोर्सेज हैं, हमारे सामने मेंटल रिसोर्सेज, हमारी अपनी जो संकल्प की शक्ति है, जो थॉट पावर है, वो कितना बड़ा रिसोर्स है, कैसे हम उसको यूज़ कर सकते हैं। आज रिसोर्सेज को ही थोड़ा और आगे बढ़ाते हैं, जानते हैं कि कुछ और भी हमारे पास निधि है जिसका हम इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस पर बात करने के लिए हमारे साथ हैं ब्रह्मा कुमारी sister Shivani. Om Shanti.
Om Shanti.
Sister Shivani, resources को थोड़ा सा रिकैप ले लेते हैं, क्योंकि एक बार एक नए रूप में हमारे सामने आ रही है कि एक तो मेरी ये फिजिकल जो आपने बताया था कि ये मेरा रिसोर्स हुआ, और एक मेरी जो थॉट पावर है उसको मैं आ, कैसे एक रिसोर्स के रूप में, एक संसाधन के रूप में इस्तेमाल कर सकती
थॉट पावर तो सबसे बड़ा रिसोर्स है ना, बिकॉज सारा दिन में हम जो कुछ कर रहे हैं, it's starting with a thought. So everything that's, and we also have understood that मेरा थॉट्स मेरी डेस्टिनी क्रिएट करता है। तो सबसे बड़ा रिसोर्स, मतलब चाहे आप अपने धन को रिसोर्स मानो, मैन पावर को रिसोर्स मानो, लेकिन उस सबको हैंडल करने वाला, उस सबको मैनेज करने वाला, it has to start from here. But the mind which is going to manage everything, who is going to manage the mind?
हूँ।
And वो रिसोर्स, जैसे अगर किसी के पास बहुत धन है लेकिन वो उसको राइट विधि से यूज़ न करे तो वो धन बढ़ने के बजाय या यू नो वो वेस्ट हो जाएगा।
वेस्ट हो जाएगा।
सिमिलरली हमारे पास एक स्टॉक ऑफ एनर्जी है, लेकिन सारा दिन में हम इसको किस तरह से यूज़ करते हैं। अब हम सबको पता है कि what is the quality of our thoughts most of the time. हमारी सबसे वैल्यूबल जो रिसोर्स है दैट इज़ थॉट पावर, क्योंकि सब कुछ जो हम करते हैं सारा दिन में, चाहे वो हमारा वर्क है, चाहे हमारे रिलेशनशिप्स हैं, it all is beginning with a thought. तो अपनी थॉट्स को राइट विधि से यूज़ करना, that will decide everything that happens with me in life. क्योंकि my thought, then my feeling, it will come out into action, and जो मेरा एक्शन होगा उसी का रिजल्ट मुझे मिलने वाला है। So everything is beginning with the thought. तो थॉट पावर तो सबसे बड़ा रिसोर्स है।
इनफैक्ट कई बार हम ये भी कहते थे शिवानी कि मैंने सोचा और वो हो गया, अभी सोचा ही था और वो हो गया।
हाँ, एब्सोल्युटली, क्योंकि एनर्जी है ना, वो एनर्जी ही तो अब, अब ये डिपेंड करता है कि हम कितनी पावरफुल थॉट्स क्रिएट करते हैं। हमारे हाथ में है सब कुछ, लेकिन क्योंकि हम अवेयर नहीं हैं, जैसे धन है लेकिन मैनेज नहीं कर रहे हैं तो उसमें से कुछ यूज़फुल तरह से जाएगा, कुछ वेस्ट जाएगा। इसी तरह रिसोर्स है, मेंटल पावर, थॉट पावर, लेकिन अवेयरनेस ही नहीं है। सारा दिन में कितने थॉट्स क्रिएट हो रहे हैं, किस किस के बारे में सोच रहे हैं, किस किस के बारे में क्या क्या सोच रहे हैं, अच्छा अपने बारे में कैसा सोच रहे हैं, मेरे से हो पाएगा, नहीं हो पाएगा, नहीं मैं नहीं कर पाऊँगा, व्हाट इज़ ऑल दिस.
वही energy could be used in yes I will do it, I can do it, but no, instead of that fear, insecurity. And जितने पॉजिटिव और पावरफुल थॉट्स क्रिएट करते हैं, क्वांटिटी कम होती है, स्लो डाउन होते हैं।
हम्म।
लेकिन नेगेटिव एंड वेस्ट थॉट्स बहुत इतने फास्ट चलते हैं कि पता भी नहीं चलेगा कि कितने थॉट्स क्रिएट कर दिए।
हाँ। और वो उसके साथ लिंक जुड़ता जाता है, यू नो, और पॉजिटिव थॉट क्रिएट करने में जो हम अभी करने की कोशिश भी करते हैं, जब हम करते हैं तो उसके आगे हमें नहीं आता ज़्यादा, you know if I create one.
हाँ, बहुत, क्योंकि आप पॉजिटिव थॉट कॉन्शियस एफर्ट करके क्रिएट करते हो, अवेयरनेस के साथ क्रिएट करते हो, लेकिन नेगेटिव थॉट क्रिएट करने के लिए अवेयरनेस नहीं चाहिए ना, it just goes very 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 fast, पता भी नहीं चलता कितनी थॉट्स चली जाती हैं। जब हम रिएक्ट कर देते हैं वर्बली तो हम बहुत कुछ बोल देते हैं जब गुस्सा आता है, लेकिन जो हम बोलते हैं is a very small percentage of जो हमने एक्चुअली सोचा होता है उस व्यक्ति के लिए।
हम्म।
बहुत कुछ अगर सोचा होता है ना किसी के बारे में over a period of time, तब अगर गुस्सा आ गया या ट्रिगर हो गया वो, तो उसमें से कुछ एक परसेंटेज निकलता है,
और वो जो ऊपर वाली लेयर होती है ना, वो जो वही निकल जाती है फटाफट।
लेकिन जो निकलता है वो भी हमें इतना हैरान करता है और हम कहते हैं मैं, मैं नहीं बोलना चाहता था, मेरे मुंह से निकल गया, या मेरा तो भाव ही नहीं था ये बोलने का। Why we are not aware कि हमने ये सारी थॉट्स कब से over a period of time create करके, अक्यूमुलेट करके, और वो जो बाहर निकलती हैं तो वो दिखने में जैसे लाइक इतना सब कुछ I said, but what did I think, वो तो मुझे अवेयर। तो थॉट के ऊपर कंटिन्यूसली एक, it's not you know to get stressed कि वो what am I thinking the whole day, लेकिन बीच बीच में रुक कर अगर हम देखते जाएंगे, इट इज़ लाइक बीच बीच में स्टॉप जो हम करते हैं एक घंटे के बाद एक minute, that is for this, stop check, stop check. तो अगर बार बार ये होता जाएगा तो धीरे धीरे वो करना भी नहीं पड़ेगा ऐसे डेलिबरेटली, आपको सारा दिन में एक अवेयरनेस रहेगी। और ऐसा नहीं है कि एकदम से नेगेटिव और वेस्ट थॉट्स बंद हो जाएंगे, लेकिन अब जैसे ही आएंगी पता चल जाएगा, अब पता चल जाएगा, now I am feeling jealous, you will come to know, अब आई एम हर्ट, आपको पता चल जाएगा।
हम्म। Then you हाँ, अब I am insecure, you know, like yes, yes.
या you can make out, you can make out what is going on, and this is self awareness. बीमारी पता चल गई एक बार तो फिर इलाज करना तो बहुत ईजी है। If I can understand the minute it starts कि मुझे हर्ट हो रहा है, किस लिए हो रहा है, क्यों हो रहा है, then I can work on myself and stop. लेकिन पता ही नहीं चल रहा, हो रहा है, क्रिएट हो रहा है, और यही सोच रहे हैं दूसरे की वजह से हो रहा है, तो आप अपना इलाज नहीं करवाते। तो जिस दिन बीमारी का रूट कॉज पता चल जाता है, फिर इलाज करना इज़ नॉट डिफ़िकल्ट।
हम्म।
तो अगर सुबह हम थोड़ी देर ऐसे अपने साथ टाइम स्पेंड करें, just to see what is happening here, and then consciously create positive thoughts.
क्यों? क्योंकि नेगेटिव थॉट्स हम ख़त्म नहीं कर सकते। You know sometimes people just feel कि Meditation मीन्स सोचना बंद कर दो, you know just focus on a point और आप सोचना बंद कर दो। One, it will not happen. एकदम से आप फिफ्थ स्पीड में गाड़ी चला रहे हैं और आप बोल रहे हो अब एकदम से उसको न्यूट्रल में ले आओ, तो वो झटका लगेगा। अब यहाँ झटका मतलब क्या कि बहुत फास्ट स्पीड पर आपकी थॉट्स है एंड सडनली अपने आप को कहते हो no thoughts, I am not to think, तो the your pressure gets built up. तो no thoughts is not the solution. And अगर नो थॉट्स हम कर भी लिया, but when we go into activity, तो मुझे ऑफिस में आज प्रोजेक्ट है, लोगों से मिलना है, you know situation बहुत चैलेंजिंग है, can I से नो थॉट्स?
थॉट्स तो क्रिएट करने ही पड़ेंगे,
है ना? तो मेरी Meditation जो मैं करती हूँ, it is suppose to benefit me in my day to day. अगर हम नो थॉट्स अभी कर भी लें, हमें अच्छा लगता है थोड़ी देर, क्योंकि कुछ वेस्टेज नहीं हुआ, लेकिन सारा दिन में, सारा दिन में वो मुझे कैसे बेनिफिट करेगा? तो राजयोगा Meditation में हम थॉट्स को बंद नहीं करते, हम consciously elevated positive powerful thoughts create करते हैं।
क्रिएट कर।
So it's basically a frequency कि हम सुबह उठकर टाइम निकालकर अपने माइंड को एक अलग दिशा में, उसको आदत नहीं है उस दिशा में जाने की, उसको आदत है ये फास्ट फास्ट वाले, तो उसको धीरे से धीरे धीरे हर रोज़ उसके साथ बैठकर प्यार से उसको दूसरी दिशा में लेकर जाना है। अब जब हम उसको पॉजिटिव की तरफ लेकर जाना शुरू करते हैं, it doesn't go immediately, फिर वही थॉट्स आते रहते हैं ऑफिस में ये, तो we have to work with it very gently, not harshly, but not to give up. अब कई बार हम ट्राई करते हैं Meditation, फिर हम कहते हैं नहीं होता, and we give it up. It will not happen in one day, two days, ten days, it will take its time. जो चीज़ को इतने सालों से या कहें इतने जन्मों से शायद एक पर्टिकुलर दिशा में जाने की आदत थी, उसको हम धीरे-धीरे दूसरी दिशा में लेके जा रहे हैं। It will take little time, but we have to not be harsh, we have to be very gentle with our self. लेकिन होगा क्या कि आप अब एक फ्रीक्वेंसी को चेंज कर रहे हैं, you are tuning into a different frequency all together. So उसका जो बेनिफिट होगा वो सिर्फ सुबह नहीं होगा,
हाँ, वो दिन भर में हो जाएगा फिर। यस।
वो दिन भर में हो जाएगा कि आपने आदत डाली है अपने मन को अब पॉजिटिव सोचने की, तो फिर वो उसकी जो प्राप्ति है वो सिर्फ सुबह के दस पंद्रह मिनट आधा घंटा नहीं, सारा दिन। अब आए सिचुएशन, अब आए लोग सामने जो कुछ कह रहे हैं, ट्रिगर कर रहे हैं हमारे को, लेकिन मेरे मन को एक अलग दिशा में जाने की अब आदत पड़ गई है। फिर हमें सिचुएशन आने के बाद सोचना नहीं पड़ेगा I have to think positive. So mental energy is very valuable. अब तीसरी जो हमारी चीज़ है, हमारी मेमोरी। सी, मेमोरी तो बचपन से हमें पता है कि ये बहुत वैल्यूएबल है, पढ़ाई में हर time we have been using our memory, लेकिन मेमोरी हमारी पर्सनालिटी जो है उसमें एक बहुत बड़ा रोल प्ले करती है कि आज हम जो हैं, हमारा जो व्यक्तित्व, not physical personality but मेरी जो व्यक्तित्व है, that's a lot based on my memory, because इस मेमोरी में हमारे हर थॉट, हर फीलिंग और हर एक्शन रिकॉर्ड होता है।
Every thought I create, feeling I generate and action I perform gets recorded here. मेरी हर हैबिट, हर टेंडेंसी का रूट कहाँ पर है? मेमोरी में। तो लाइक कंप्यूटर में नहीं होता मेमोरी, तो मेमोरी में क्या करते हैं, जो प्रोग्राम आपको वर्क करना है उस कंप्यूटर में, आप उस प्रोग्राम को मेमोरी में लोड कर देते हैं। So the programmer basically loads the program in the memory and then the program starts running on its own. तो यहाँ भी हम एवरी थॉट जो सारा दिन क्रिएट करते हैं, it gets loaded into the memory of my computer here, and every this thought and habit that gets formed is finally my personal, you know, program. This is who I am over a period of time. Habits होती क्या है? हर कोई भी चीज़ जो हमने कई बार रिपीट कर ली, वो बार बार करने से यहाँ सेव होती गई।
बार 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 की है।
Now that has become my habit. अब जब नेक्स्ट टाइम इम्पल्स आएगा, let's say for example cigarette पीना, किसी ने जब बहुत बार स्मोकिंग कर ली है, अब नेक्स्ट टाइम उसको सिगरेट दिखे या उसको स्मृति आए या कोई उसके सामने पी रहा है, उसको सोचना भी नहीं पड़ता है। You do not even have to create a thought, I want to smoke a cigarette, ये थॉट भी नहीं क्रिएट करना पड़ता। तो माइंड यूज़ नहीं हुआ, इंटेलेक्ट भी यूज़ नहीं होती कि सिगरेट पीना राइट है या रॉन्ग है, ये भी नहीं होता। तो क्या हुआ, माइंड और इंटेलेक्ट जो हमारी दो वैल्यूएबल रिसोर्सेज हैं, इसको बाईपास करके हम सीधा एक्शन में आ गए। इसको हम कहेंगे इम्पल्स, कि out of impulse I come into action.
I felt like having a cigarette. You know, it's like they don't even think.
मतलब हाँ, they don't even think, see कि सोचना भी नहीं पड़ता कि मुझे पीना है या किसको नहीं सोचना पड़ेगा, जिसने कई बार वो कर लिया है। तो इम्पल्स इज बेसिकली जहाँ आपको ना सोचना पड़ता है ना समझना पड़ता है। So mind and intellect both faculties are totally bypassed and it just comes out into action like that. लेकिन इम्पल्स मीन्स क्या? एक एक्शन जो हमने कई बार रिपीट किया था। अब गुस्सा भी ऐसे ही हो गया, जैसे सिगरेट पीना या ये सब बाहर की आदतें हैं, लेकिन गुस्सा क्यों हमें नहीं पता चलता कि ये एक्चुअली हम कर रहे हैं, क्योंकि कई बार करने के बाद it has become my habit. अब ना हम सोचते हैं उसके बारे में, ना उस पर इवैल्यूएट करते हैं कि करना है नहीं करना, it just comes out. This is how it is coming out. So a lot of my habits have become so deep rooted कि now I work by impulse. मैं I am not, and when I start working by impulse, तो क्रिएटिव प्रोसेस बंद हो गया, ऑटोमेटेड हो गया ना, क्योंकि मन और बुद्धि जो दोनों वो एनर्जीज हैं जो क्रिएटिविटी को लाएँगी कि एक नया रिस्पॉन्स करें, सोचें कि ये करूं या नहीं करूं, करूं तो कैसे करूं, वो तो दोनों फैकल्टीज बाईपास हो गई हैं एंड सीधा it is coming out into action.
Automated हो गया ना। It's like it's a reaction, you know.
तो तब हमें पता नहीं चलता कि मैंने गुस्सा कर दिया, या तब हम बोलेंगे मैंने नहीं किया, उन्होंने दिला दिया, क्योंकि मैंने उसके ऊपर ना सोचा था ना डिसाइड किया था कुछ भी। तो ये जो हमारा पर्सनल प्रोग्राम यहाँ बन जाता है, यू नो, एक बार आपने प्रोग्राम कंप्यूटर में लोड कर दिया, After that it will just work on its own.
Continue to work.
तो इम्पल्स कैसे है, जैसे अगर कंप्यूटर पर आप काम करते हो, अगर आप कीबोर्ड पर कोई भी बटन प्रेस करो तो वो इमीडिएटली वो कैरेक्टर आपकी कंप्यूटर स्क्रीन पर आएगा, लेकिन वो इम्पल्स से नहीं आया, उसका प्रोग्राम ऑलरेडी फीड किया होता है कंप्यूटर के अंदर कि ये की प्रेस होगी, this is the code and this is the character on the screen. लेकिन हमें वो प्रोग्राम नहीं पता चलता, हमें क्या लगता है यहाँ बटन प्रेस किया, यहाँ वो आ गया।
वहाँ
इसी तरह आपने ये बोला, मैंने रिएक्ट कर दिया, तो मुझे ये नहीं पता चल रहा कि आपके वो बोलने में और मेरे वो रिएक्ट करने के बीच में एक प्रोग्राम यहाँ ऑलरेडी कोड हो चुका है, and your saying that was just a trigger कि आपने बटन प्रेस किया, लेकिन जो मेरा रिएक्शन था दैट वाज बेस्ड ऑन जो प्रोग्राम।
द प्रोग्राम
अब जैसे कीबोर्ड है, अगर कीबोर्ड और मॉनिटर के इंटरफेस में वो प्रोग्राम नहीं किया, आप कितनी भी कीज प्रेस करो उस कीबोर्ड पे कुछ नहीं आएगा।
कुछ नहीं आएगा।
आज हमें लग रहा है दिस इज मैजिक, हम प्रेस करते हैं वहाँ वो आता है। It's not, there is a program that has gone inside it. तो every thought that we repeat again and again and again, वो हमारा प्रोग्राम यहाँ बन जाता है। हमें अब अवेयरनेस नहीं है कि वो प्रोग्राम ऑलरेडी बन गया। हमें क्या लगता है यहाँ से ट्रिगर आया, यहाँ से मैंने जनरेट किया। तो जो हम रिस्पॉन्स जनरेट कर रहे हैं, I will have to remember I have created the program and if I want to change it, coding मैंने की थी।
I can change. Very true sister Shivani की जहाँ बात ये आई कि ये रियलाइज़ हो जाएगा कि की दबाने वाला और वो लिखने वाला जो जो पूरा प्रोग्राम था वो मैं था, तो मुझे पता है कि उसको मैं चेंज भी कर सकता
नहीं, की कोई भी दबा सकता है बाहर से, राइट right?
हम्म।
लेकिन मैं स्क्रीन पर क्या दूंगा that will be based on जो मैंने प्रोग्राम लिखा होगा। सो, मेरे बटन्स प्रेस करने वाले आप हो एक्चुअली, सिचुएशंस जो बाहर से आती हैं, but what I will flash on my screen here will be based on what code I have written inside. Now अगर जो मेरा रिस्पॉन्स आ रहा है, if I don't like it, I can't tell you आपने ये बटन क्यों प्रेस किया। I can only change my coding. तो वो कोडिंग मुझे कहाँ चेंज करनी पड़ेगी? यहाँ, क्योंकि इस प्रोग्राम में जो यहाँ फीड हुआ हुआ है, इसकी जो डीपेस्ट लेयर्स हैं वो है हमारी बिलीफ सिस्टम। बचपन से एक एक बिलीफ जो यहाँ बैठी हुई है, तो वो बिलीफ से हमारी एक एक थॉट, एक एक फीलिंग क्रिएट होती है। अब शुरू में तो it will just start fresh, you know, एक एक थॉट, एक एक फीलिंग, लेकिन वही थॉट्स जब बार बार क्रिएट होने लगे, now it becomes my habit. So if we look at it like a tree, तो जो, जो पेड़ के जो रूट्स हैं, that is our beliefs and perceptions.
जो ट्रंक है that is our thoughts and feelings, and then the branches are our actions. लेकिन ये जो सारे एक्शंस आ रहे हैं ये शुरू कहाँ से हो रहे हैं?
हम्म, बिलीफ सिस्टम से
हमारे बिलीफ से। अब ये जो वृक्ष है कि यहाँ beliefs and perceptions, the trunk is thought and feeling and then is the action. अब ये वृक्ष जब बड़ा होता जाता है, होता जाता है, तो it becomes like a creeper, you know, जो अपने ओर ही फिर लपेट लेता है। तो ये मेरी पर्सनालिटी बनती जाती है कि all my actions, all my thoughts and feelings, it just goes on. तो जैसे ही ये क्रीपर या बेल जो है लिपटती जाती है, my true self gets hidden somewhere inside, and this my habits and tendencies becomes my actual personality.
is lost. हाँ।
I think this is who I am, and my true self here, the original self, gets hidden inside. तो ये जो बेल बन जाती है, it's also like a fence जो मेरे चारों तरफ बन गई है, and this is actually electrocuted.
हम्म।
अब अगर किसी ने मेरे बारे में कुछ कहा, इट इज़ लाइक आपने वो जो फेंस है जो मेरे चारों तरफ बन गई है, आपने आकर उसको छेड़ दिया, एंड आई विल रिएक्ट. मुझे ऐसा कहा, एक्चुअली आपने मुझे नहीं कहा है, आपने किसको कहा है? वो जो मेरी हैबिट्स बन गई हैं over a period of time. लेकिन मैंने अपने आप को आइडेंटिफाई किस चीज़ से किया कि मैं ये हैबिट्स हूँ। तो अगर आपने मेरी किसी हैबिट के बारे में, मेरी किसी आदत के बारे में कुछ कह दिया, I take it very very personally कि आपने मुझे कहा, and I will react. So that is when we say personality clash, कि ये दो पर्सनालिटीज़ का क्लैश क्यों हो रहा है? जब वो दोनों एक दूसरे के कांटेक्ट में आते हैं, यू नो दैट वायर जो इलेक्ट्रिक हो चुके हैं, it will just spike against each other and there will be fireworks between the two people.
I think we need to take it back.
Yes, we need to realize that this is not who I am, जो ये लिपट चुका है इसके अराउंड, क्योंकि over a period of time इतनी इन्फॉर्मेशन, इतने बिलीफ सिस्टम्स ये बनते जाते हैं कि कहीं वो जो बीज है वो तो बिल्कुल ही अंदर छुप जाता है और ये सारी लेयर्स ऊपर से बनती जाती हैं। Now meditation, what it helps me to do, goes to the core, कि वो जो बिल्कुल बीज है उस पर जाना है एंड अपने इस जो पूरे हमने हैबिट्स और टेंडेंसीज बनाई हैं, आई नीड टू रीप्रोग्राम। मुझे रीप्रोग्राम करना है अभी।
Hmm.
क्यों रीप्रोग्राम करना है? क्योंकि जब बटन यहाँ से प्रेस हो रहा है, जो मेरा यहाँ से रिस्पॉन्स आ रहा है मुझे पसंद नहीं है, इट्स अ रिएक्टिव रिस्पॉन्स। मुझे अपने रिस्पॉन्स को चेंज करना है, तो मुझे रीप्रोग्रामिंग करनी पड़ेगी और रीप्रोग्रामिंग करनी पड़ेगी मतलब थॉट्स चेंज करने पड़ेंगे। थॉट्स चेंज करने पड़ेंगे, लेकिन थॉट्स का सोर्स क्या है?
Belief system.
Belief system. तो मुझे अपने बिलीफ सिस्टम को चेंज करना पड़ेगा। अब ये बिलीफ सिस्टम सारे कहाँ हैं? They are in the subconscious mind, they are not in the conscious mind. Majority of us को पता भी नहीं है कि हम कैसे कैसे बिलीफ सिस्टम्स पकड़ कर बैठे हुए हैं। तो Meditation में क्या होता है, जब हम अपने माइंड को साइलेंस करते हैं तो हम कॉन्शियस से सबकॉन्शियस माइंड पर चले जाते हैं। So it's like basically going in the lower layer. अब वो लोअर लेयर पे बहुत सारे प्रोग्रामिंग कोडिंग पहले की हुई है belief system. Let's say anger is natural, ये वो लोअर लेवल पे कोड किया हुआ है। अब हम एक नया प्रोग्राम लिख रहे हैं, I am a peaceful soul. तो हमारे जो बिलीफ सिस्टम्स हैं वो हमारी सबकॉन्शियस में डीप रूटेड हैं, and that's why we से ये तो मेरी नेचर है, आई कांट चेंज इट, क्योंकि हमें पता ही नहीं चल रहा कि मैं कॉन्शियसली वो कर रही हूँ, क्योंकि वो एज एन इम्पल्स हो रहा है कि वो बिलीफ सिस्टम फिट किया हुआ है कि एंगर तो गुस्से के बिना काम नहीं होता।
हम्म।
अब मन सोचता भी नहीं है कि गुस्सा करूँ या नहीं, बुद्धि तो बीच में आती ही नहीं बताने के लिए, क्योंकि so it's happening impulse. Subconscious layer program fitted है, गुस्से के बिना काम नहीं हो सकता। जैसे ही कीबोर्ड से बटन यहाँ प्रेस किया, स्टिमुलस आया, गुस्सा, it's come as a response.
hmm.
अब जब हम परिवर्तन लाने की कोशिश करते हैं, transformation, many people try to do it from outside. गुस्सा नहीं करना, मुझे गुस्सा नहीं करना, मुझे गुस्सा, it will not work. वो टेम्प्रेरी होगा, फिर कुछ ना कुछ अपने माइंड को, you know, अपने आप को डेविएट करने की कोशिश करते हैं कि मैं कहीं ना कहीं दूसरी तरफ डिस्ट्रैक्ट हो जाऊँ।
हम्म।
These are very temporary things. वो एक दो दिन काम करेंगे, उसके बाद नहीं काम करेंगे।
हम्म।
प्रोग्राम को चेंज करना पड़ेगा। Reprogramming of the mind is meditation. So उस प्रोग्राम को चेंज करना मतलब उस सबकॉन्शियस लेयर पे जाना और वो बिलीफ सिस्टम को चेंज करना।
डिलीट कर।
तो उसको हम नहीं हटा सकते, वो है, लेकिन हम एक नया वाला क्रिएट कर सकते हैं। And that's when we sit in meditation and we feed in this into the belief system, I am a peaceful soul. Not I want peace, I want peace is not the belief, I am.
I am.
तो यहाँ जब वो बिलीफ सिस्टम फिट हुआ तो नेक्स्ट टाइम थॉट्स किस बेसिस पे क्रिएट होंगे, क्योंकि हमने देखा कि मन की शक्ति, thought power is a resource, लेकिन उसका सोर्स क्या है?
हम्म। बिलीफ।
बिलीफ्स, हमारी पर्सनालिटी जो बनी है। तो मैं थॉट लेवल पर एकदम से चेंज नहीं कर पाऊंगी, वो जाता नहीं है, बिकॉज थॉट्स ग्रो कहाँ से हो रहे हैं, because thoughts are the ट्रंक,
और वो बिलीफ सिस्टम इतना एम्बेडेड है कि वो हमने थॉट तो मैं चलो क्रिएट कर रही हूँ, लेकिन जैसे ही सिचुएशन आती है वो एकदम से रिएक्शन जो है, हम्म,
क्योंकि वो बना हुआ है ना बहुत टाइम से, तो इसलिए इतनी जल्दी अपने साथ वो हताश भी नहीं हो जाना है, मैंने तो थॉट क्रिएट किया था, I am a peaceful soul, फिर मुझे गुस्सा कैसे आ गया। We are reprogramming, it's like reformatting the whole computer. It will take a little time, but do not stop, continue. तो जैसे ही हम ये बार बार अपने आप को ये बिलीफ सिस्टम डालते हैं, I am a peaceful soul, तो नेक्स्ट टाइम थॉट कौन से बिलीफ से ग्रो होगा? जो रूट्स हैं, हम रूट लेवल पर चेंज कर रहे हैं।
हम्म,
अभी तक रूट्स वो सारे थे, anger is natural, tension is normal, वो सारे रूट्स थे। तो ट्रंक में थॉट्स भी कैसे आएंगे उस वृक्ष के, वैसे ही आएंगे। एक्शंस कैसे होंगे? गुस्से वाले होंगे। अब हम उसको जड़ों से, जिसको कहते हैं ना जड़ों से बदलना है, तो संस्कार को जड़ से बदलना है। तो जड़ में ही अगर परिवर्तन ले आए संस्कार में, तो फिर थॉट लेवल पे परिवर्तन लाना नहीं पड़ेगा, एक्शन लेवल पर ध्यान रखना नहीं पड़ेगा।
अभी हम जड़ को नहीं चेंज करते तो एक्शन को चेंज करने की कोशिश करते हैं, थॉट को change, and then it's too much of a struggle, and then I get very heavy trying to do it, and then I also fail many times because I am doing it on the outer level. तो जड़ों को नरिशमेंट देनी है, पानी वहीं देना है, बाकी वृक्ष तो अपने आप ठीक हो जाएगा।
अपने आप एक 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 पौधे को या एक एक उसको नहीं देने की ज़रूरत।
हाँ, उसको नहीं चेंज करना।
इनफैक्ट एक और जो बात देखी है मैंने अपने इस प्रोसेस में कि अगेन एंगर, हर्ट, ये जेलसी, ये सारी चीज़ें जो हैं, जो सारा ये नेगेटिव पूरा है, ये मुझे हटाना नहीं है। जैसे अंधेरे को बाहर नहीं निकालना, जैसे कई बार कहा जाता है कि अंधेरे को उठा उठा के बाहर निकालो तो उजाला आएगा। Like I realize it you know कि the moment I am able to tell myself I am a loveful being, I am a peaceful being, I don't I don't get angry.
या Absolutely. अब ये I am a loveful being, I am a peaceful being, ये सिचुएशन आने के बाद थॉट नहीं क्रिएट करनी है।
Hmm.
अभी क्या होता है, थॉट सिचुएशन आई से I am a peaceful being, then हम यही ट्राई कर रहे हैं। ये साइलेंस में बैठकर वो लोअर लेयर पे जाके बिलीफ को चेंज करना है पूरी तरह से। जब वो हो जाएगा, जब सिचुएशन आएगी सामने, तो आपको कुछ भी नहीं करना पड़ेगा,
और इनफैक्ट अब आपको पीसफुल बीइंग करना पड़ेगा ये भी नहीं याद आएगा।
ये भी नहीं क्रिएट करना पड़ेगा।
हाँ, अच्छा, it doesn't come also.
या it doesn't, because it's not going to happen that way कि जब परिस्थिति आई आप थॉट क्रिएट करेंगे I am a peaceful being. नहीं, आपकी थॉट्स ऑलरेडी पीसफुल हो गई हैं। अब आपका एक्शन क्या होगा? You will not say in action I am a peaceful being, you are a peaceful being. No, it's just that the action will reflect peace.
Hmm.
वो एक्शन जो आपका व्यवहार आएगा उसमें अग्रेशन नहीं, तनाव नहीं, लेकिन उसमें एक स्टेबिलिटी आ जाएगी क्योंकि जड़ से चेंज कर दिया है I am a peaceful soul. Anger is natural, इसको हटा नहीं सकते, लेकिन एक लेयर तो चेंज कर सकते हैं ना। और जैसे ही ऊपर से एक लेयर आएगी I am a peaceful soul, नीचे वाली लेयर अपने आप चली जाएगी। अब कई बार क्या होगा, सुबह उठकर बोलेंगे I am a peaceful soul, फिर सारा दिन करते करते बोलेंगे रहने दो, होता तो है नहीं गुस्से के बिना। तो फिर क्या हो रहा है, एक तरफ से एक बिलीफ क्रिएट कर रहे हैं, फिर दूसरी तरफ से पुरानी बिलीफ को रीअफर्म कर रहे हैं। So think about it first, evaluate whether you are liking this belief and you feel it will work for you.
Make it your belief system actually.
Yes, and that will only happen if you take it once, experiment with it. अगर आपको उसका result पसंद आता है, then it becomes the truth for you. Yes, I am a peaceful soul, मुझे ये पसंद है, this makes me feel comfortable. गुस्सा करके कभी comfortable नहीं। फिर अपने beliefs को एक बार बना दिया, फिर उनको बार-बार सारा दिन में चेंज नहीं करना है, चाहे परिस्थिति कितनी भी बड़ी आ जाए, I am still to handle it peacefully, I am still to be. हो सकता है अभी भी थोड़ा-थोड़ा गुस्सा आ जाएगा कभी, लेकिन I have to sit back and say okay, you have to work on yourself, not say हाँ नहीं गुस्सा करना तो नेचुरल ही था। तो शिफ्ट नहीं करें अपने बिलीफ्स के बारे में।
अच्छा, but how do we use it as a You know.
It is a resource because वो जड़ है और जड़ से ही थॉट्स हैं, थॉट्स से एक्शन है। तो सारा दिन हमारे सारा कुछ जो हो रहा है वो हमारे एक्शन और थॉट्स से हो रहा है, लेकिन एक्शन और थॉट्स का सोर्स क्या है? ये बिलीफ्स हैं, ये संस्कार हैं, ये पर्सनालिटी है। तो अगर ये रिसोर्स राइट नहीं होगा तो बाकी वृक्ष भी हेल्दी नहीं हो सकता। जब तक रूट्स हेल्दी नहीं है, सीड हेल्दी नहीं है, तो पूरा वृक्ष हेल्दी नहीं होगा। इसलिए जड़ लेवल पर चेंज कर लिया तो फिर वृक्ष को कुछ नहीं करना पड़ेगा सारा दिन।
That's very true. In fact, जहाँ मेरे को फील अच्छा नहीं हो रहा, so I think I need to change the program and I have to realize that.
Absolutely.
Thank you so much. Om Shanti.
Om Shanti.
आपसे यही कहना चाहेंगे कि ये प्रोग्राम आपका अपना है। कोई सवाल आपके मन में उठ रहा है, कोई बात है जो आप हमारे साथ शेयर करना चाहते हैं, आप हमें फ़ोन करें या फिर आप हमें ईमेल पर संपर्क कर सकते हैं।
If you wish to discuss your problem or have a question to ask or want to know your nearest Rajyoga Meditation Center, call us on 099 99 744 555.
Awakening with Brahma Kumaris इसमें आज इतना ही। इस श्रृंखला में हमने बहुत कुछ जाना है अपने बारे में और ख़ुद को मैनेज करने का पूरा प्रैक्टिकल एस्पेक्ट हमने लिया है। आगे अभी बहुत सी बातें करनी बाकी हैं। फिलहाल आपसे विदा लेते हैं। ओम शांति।
Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. ये ध्वनि मंगल ध्वनि है। Om Shanti Om. This sound is a sacred sound. Om Shanti Om. Om Shanti Om. I'm a peaceful soul. Om Shanti.